Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में मैं महिलाओं से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करूंगी, फ्रिजिडिटी। फ्रिजिडिटी वर्ड जो होता है ये आया है लेटिन वर्ड से, फ्रिजिड से। फ्रिजिड का मतलब हुआ कोल्ड। अगर रिलेशनशिप में बहुत कोल्डनेस रहती है तो उस कंडीशन को हम फ्रिजिडिटी बोलते हैं, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा कॉमन है। अब इंडियन कल्चर, इंडियन सोसाइटी में भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बहुत सारे लोग होम्योपैथी में फ्रिजिडिटी के लिए आते हैं। तो हम समझते हैं कि फ्रिजिडिटी क्या होता है, कितनी तरह का होता है, इसके होने के कारण क्या होते हैं और इसका होम्योपैथी द्वारा कैसे इलाज किया जाता है, इस वीडियो में हम ये जानेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि फ्रिजिडिटी क्या होता है। तो फ्रेंड्स, फ्रिजिडिटी जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है आईएसडी, मतलब इनहिबिटेड सेक्सुअल डिज़ायर या हाइपोएक्टिव डिज़ायर या सेक्सुअल एपैथी। तो ये सारी चीज़ें ही सिनोनिम होती हैं। मतलब अगर रिलेशनशिप में किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा कोल्डनेस है, स्पेशली फिजिकल इंटीमेसी के लिए बहुत ज़्यादा कमी है, लो लिबिडो है स्पेशली इन फीमेल्स, तो उसको हम बोलते हैं फ्रिजिडिटी। फ्रिजिडिटी एक साइकोलॉजिकल कंडीशन भी हो सकती है और एक फिजिकल इशू भी हो सकता है। तो इसके दो टाइप्स होते हैं फ्रिजिडिटी के। पहला टाइप होता है there is a lack in arousal और there is lack in response. दो चीज़ें होती हैं। मतलब रिस्पॉन्स का मतलब हुआ कि पेशेंट चाहता है बट वो रिस्पॉन्स नहीं दे पाता है। दूसरा है कि पेशेंट को अराउजल ही नहीं होता है, किसी भी तरह का जो एक्टिविटी होती है वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाती है। तो फ्रेंड्स, अगर हम टाइप्स की बात करें तो उसके दो तरह के कारण हो सकते हैं जिसके आधार पर फ्रिजिडिटी को डिवाइड किया जाता है। पहला होता है साइकोलॉजिकल, दूसरा होता है फिजिकल। साइकोलॉजिकल में अगर किसी के अंदर किसी ने ऐसी बात शेयर किया है जिससे उनका जो, जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़्यादा ख़राब रहा है तो ये पेशेंट को असर कर सकता है। स्पेशली न्यूली न्यूली मैरिड जो फीमेल्स होती है उनके अंदर फ्रिजिडिटी ज़्यादा देखी जाती है। अगर उनके साथ कोई अब्यूज़ हुआ है या उनका ब्रॉटअप ऐसा रहा है कि बहुत ही ज़्यादा एक ऑर्थोडॉक्स फैमिली में रहे हैं, या कभी किसी के साथ कोई ऐसा इंटरेक्शन नहीं हुआ है, या कई बार ऐसा होता है कि उनका जो रिलीजियस माइंडसेट होता है इसके कारण भी उनके अंदर फ्रिजिडिटी आती है, या उनको कई बार गिल्ट की फीलिंग आती है, या कई बार जो सेक्स एजुकेशन होती है उनको नहीं मिली होती है, उनको नहीं पता होता है, तो उसके कारण भी फ्रिजिडिटी की समस्या होती है। तो फ्रिजिडिटी मेनली साइकोलॉजिकल कंडीशन होती है जिसमें पेशेंट को एक फियर होता है। पीटीएसडी यानी पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, अगर पहले किसी से कुछ ऐसा सुना हो जिससे उसको ट्रॉमा उसके बारे में सुना हो तो उसके कारण भी होता है, या किसी ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हो कि ऐसे प्रेगनेंसी हो सकती है या प्रेगनेंसी में डेथ होने का चांस बढ़ जाता है, या किसी को उसने देखा ही हो कि प्रेगनेंसी के बाद ऐसा डेथ वगैरह हुआ हो, तो उसके कारण भी सेक्सुअल इंटीमेसी से पेशेंट भागता है और इसको ही हम फ्रिजिडिटी बोलते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फिजिकल कौन कौन से कारण होते हैं जिसके कारण फ्रिजिडिटी हो सकती है। तो मीनोपॉज सबसे बड़ा कारण होता है जिसके बाद लोगों के अंदर, फीमेल्स के अंदर लो लिबिडो हो जाता है।
प्रेगनेंसी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके बाद लोगों को जो दोबारा जो डिज़ायर होती है वो नहीं आती है, तो उसमें भी अराउजल या रिस्पॉन्स की कमी हो जाती है। या इसके अलावा जैसे हिस्ट्रेक्टोमी होती है, यूट्रस निकाल दिया तो उसके बाद भी डिज़ायर में कमी आ जाती है फीमेल्स के अंदर। लेकिन प्राइमरली जो फ्रिजिडिटी होती है ये आती है न्यूली मैरिड के अंदर, जिनके अंदर अभी ज़्यादा नॉलेज नहीं है इसके बारे में, या उनको साइकोलॉजिकली बहुत डर लगता है, स्ट्रेस लगता है, फियर लगता है। इसके अलावा ऐसा जो फ्रिजिडिटी होती है ऐसे लोगों के अंदर होती है जो अपने आप को हीन भावना से देखती है, जिनको सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता है, उनको नज़दीक जाने में प्रॉब्लम होती है, या जिनको अपने पार्टनर के साथ कोई ना कोई इश्यूज़ होते हैं या उनको पसंद नहीं करते हैं या उनके साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो ऐसे भी केसेस होते हैं जिसके अंदर ये इश्यूज़ आते हैं। तो फ्रेंड्स, जो फ्रिजिडिटी होती है बहुत सारे उसके रीजंस हो सकते हैं। अब ये हम बात करते हैं कि कैसे फ्रिजिडिटी आती है। तो फ्रिजिडिटी के केस में जैसे ही इंटरेक्शन होता है, फिजिकल इंटरेक्शन होता है, पेशेंट एक स्पाज्म में चला जाता है, जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा श्रिंकेज आ जाती है, डर जाता है, पेशेंट सहम जाता है और ऐसी एक्टिविटी में भाग नहीं लेना चाहता है, उससे दूर भागता है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम तब आता है जब ये मैरिज को अफेक्ट करने लग जाता है। तो हमारे पास होम्योपैथी में लोग तब आते हैं जब उनकी मैरिज को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है या फ्रेजाइल रिलेशन हो चुका होता है, और फ्रिजिडिटी के बारे में लोग तभी बात करते हैं जब ये चीज़ें आगे बढ़ चुकी होती हैं। इनिशियली फ्रिजिडिटी के बारे में कोई ओपनली बात नहीं करना चाहते हैं क्योंकि एक बहुत ही ज़्यादा एक टैब टैबू जैसा टॉपिक मानते हैं, इसके बारे में बात नहीं करते हैं। लेकिन अब लोग इसके बारे में खुल के बात करते हैं और डॉक्टर की सलाह लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम कुछ बात करते हैं कुछ टिप्स के बारे में कि फ्रिजिडिटी को कैसे आप ईज़ कर सकते हैं, कैसे थोड़ा सा उसमें बेटर कर सकते हैं अगर आपकी फैमिली में या आपके पार्टनर के अंदर फ्रिजिडिटी की प्रॉब्लम है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर फ्रिजिडिटी है तो उनको प्रेज़ करना है, उनकी तारीफ़ करनी है, उनको सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करना है। अगर पीछे से कोई बात उनको अफेक्ट कर रही है उनके बचपन में या उनके साथ किसी ने कोई ऐसी बात शेयर किया है तो उसको समझाना है कि सबके साथ ऐसा होता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। और उनको अपने रिलेशन को जितना ज़्यादा कंफर्टेबल लेवल पे लेके आएंगे उतना ही ज़्यादा फ्रिजिडिटी के ट्रीटमेंट में आसानी होती है। और इसके अलावा कुछ डाइट में भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे जिंक और विटामिन ई। ये विटामिन ई की कैप्सूल्स भी आती हैं जो आप मार्केट से ले सकते हैं, और ऑलिव ऑयल और सोयाबीन का ऑयल भी बहुत अच्छा है, तो इनको अपने खाने में प्रयोग करें। ऑलिव ऑयल के आप कच्चा सैलड में भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको एग और मशरूम और ब्रोकली बहुत अच्छे हैं आपकी लिबिडो को बूस्टअप करने के लिए इन केस ऑफ फीमेल्स। इन सारी चीज़ों को आपको करने के साथ साथ अब मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि हम फ्रिजिडिटी के केस में देते हैं। तो अगेन नंबर वन दवा जो कि फ्रिजिडिटी में आती है वो आती है सीपिया। सीपिया दिया जाता है, वैसे तो ये मीनोपॉजल फीमेल्स के अंदर low libido में दी जा सकती है, लेकिन अगर यंग वुमेन है, न्यूली मैरिड कपल है, उनके अंदर फ्रिजिडिटी आ रही है तभी भी सीपिया दिया जा सकता है। सिम्टम्स क्या क्या रहेंगे वो जान लेते हैं।
तो सिम्टम्स इसके अंदर बेसिकली होते हैं कि जो पेशेंट होता है उसको इरिटेशन बहुत ज़्यादा रहती है, उसको इनडिफरेंस रहता है, हस्बैंड से उसको कोई मतलब नहीं होता। तो सीपिया अगर मेडिसिन को पढ़ते हैं तो सबसे पहले वहाँ पे लिखा रहता है इनडिफरेंस टू हस्बैंड, हस्बैंड से उसको कोई मतलब नहीं रहता है। इसलिए नहीं रहता है क्योंकि उससे उसको कुछ कॉन्फ्लिक्ट रहता है या वो उसकी बात को समझ नहीं रहा होता है, तो, तो दोनों के बीच में जो एक कोऑर्डिनेशन होता है वो नहीं होता है। तो sepia is given in cases जहाँ पर फीमेल्स को लिबिडो नहीं होता है, बिल्कुल हस्बैंड से दूर रहना चाहती हैं, बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, घर के कामों से भी उनको मतलब नहीं होता है और अगर बच्चे हैं तो बच्चों से भी उनको कोई मतलब नहीं होता है। जस्ट बिकॉज कि पेशेंट को ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में थक चुकी है, बहुत ज़्यादा इरिटेशन उसको आ चुकी है, उसको कोई समझता नहीं है, फैमिली में उसको कोई इंपॉर्टेंस नहीं देता है, वो एक मेड बन करके घर में रह गई है, अगर ऐसी फीलिंग रहती है और ऐसी फीमेल्स को लो लिबिडो की प्रॉब्लम रहती है, फ्रिजिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, तब आप सीपिया ले सकते हैं। सीपिया को हमेशा हाई पोटेंसी में लिया जाएगा, लेकिन डिपेंड करता है कि पेशेंट की एज कितनी है और उसका कारण क्या बन रहा है फ्रिजिडिटी का। इसको 200 या 1 एम पोटेंसी में लिया जा सकता है। अगली दवा जो दी जाती है फ्रिजिडिटी के केस में, दैट इज़ नेट्रम म्यूर। अब नेट्रम म्यूर को ऐसे लोगों को देना है जिनके अंदर फ्रिजिडिटी होती है, न्यूली मैरिड लोग हैं, न्यूली मैरिड वुमेन है और उसको बहुत ज़्यादा वीपी मूड रहता है, हमेशा गुस्सा वाला मूड या वीपी मूड रहता है और हमेशा अकेलापन महसूस होता है। लेकिन अगर अकेलापन दूर करने के लिए उसके साथ कोई आता है तो उसको पसंद नहीं आता है, किसी को भी अपनी बात शेयर करना नहीं चाहती है और हस, अपने हस्बैंड के साथ एक दूरी बना करके रखती है, एक वॉल बना करके रखती है और ये पेशेंट ईजिली ब्रेक कर जाते हैं, लेकिन किसी के सामने रोते नहीं हैं, अकेले में ही अपना प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और आपके सामने बिल्कुल हंसते हुए से दिखते हैं। इस तरह के जो लोगों को फ्रिजिडिटी होती है तो वहाँ पर नेट्रम म्यूर अच्छा काम करती है। तो ऐसे लोगों को मिल्क वगैरह लेने में भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो अगर ऐसे सिम्टम्स मिलते हैं तो वहाँ पर अगेन नेट्रम म्यूर लिया जा सकता है इन हाई पोटेंसीज। और नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन रहेगी बर्बेरिस वल्गेरिस। ये जो दवा होती है ये दिया जाता है सेक्सुअल एक्टिविटी के बाद अगर बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रही हो, पेन हो रहा हो, उन सब प्रॉब्लम्स में जिसके कारण पेशेंट को इन्वॉल्वमेंट में, फिजिकल रिलेशन बनाने में प्रॉब्लम होती हो और इससे दूर रहना चाहती हो, फ्रिजिड हो जाना चाहती हो, तो ऐसे केस में बोरा ऐसे केसेस में बर्बेरिस वल्गेरिस दिया जा सकता है। बर्बेरिस वल्गेरिस को थर्टी पोटेंसी में लिया जा सकता है। नेक्स्ट एक दवा है जो कि बहुत अच्छी है, वो है ओनोस्मोडियम थर्टी पोटेंसी में। इस दवा को लिया जाता है अगर कंप्लीट सेक्सुअल डिज़ायर की कमी है, बिल्कुल लिबिडो नहीं है फीमेल के अंदर, टोटल लॉस हो चुका है due to some past issues या जो भी इश्यूज हों, अगर टोटल लॉस ऑफ लिबिडो है तो वहाँ पर ओनोस्मोडियम लिया जा सकता है। पेशेंट अगेन अपने रिलेशन में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, बिल्कुल खुश नहीं है और किसी भी तरह की एक्टिविटी वो अब नहीं पसंद करता है, तो ऐसे केसेस में ओनोस्मोडियम को थर्टी पोटेंसी में लिया जा सकता है।
अगली दवा है स्टेफिसेग्रिया। स्टेफिसेग्रिया लिया जाता है ऐसे केसेस में जहां पर पेशेंट को पास्ट में कोई अब्यूज़ हुआ हो, कोई चीज़ उसने विटनेस किया हो, कोई चीज़ उसने ऐसे देखी हो और जिसके कारण उसको अब ऐसे रिलेशन में इंटरेस्ट नहीं रहता है। हो सकता है उसको कोई पास्ट रहा हो जिसको वो भूल नहीं सकती हो, या कोई ऐसा सदमा लगा हो जिसने उसके दिमाग को बहुत ज़्यादा असर किया हो, तो ऐसे लोगों के अंदर भी स्टेफिसेग्रिया बहुत अच्छा काम करती है। स्टेफिसेग्रिया के अंदर पेशेंट के अंदर हमेशा अंदर अंदर कुछ ना कुछ चलता रहता है, वो अपने हस्बैंड के साथ या अपने पार्टनर के साथ खुश नहीं होती है और बिल्कुल फ्रिजिड हो जाती है जब भी फिजिकल इंटीमेसी की बात आती है। रीज़न हमेशा पिछले का कुछ होता है, पास्ट का कुछ होता है और वो बैड एक्सपीरियंस उसके दिमाग में हावी हो जाता है जब भी उसको फिजिकल इन्वॉल्वमेंट होनी होती है और वो फ्रिजिड हो जाती है। तो ऐसे केसेस में स्टेफिसेग्रिया लिया जा सकता है। अब मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूजफुल कॉम्बिनेशन शेयर करने वाली हूँ जो कि फ्रिजिडिटी यानी low libido in females के केस में दिया जा सकता है, दैट इज़ डामियाना और जिनसेंग। ये दोनों मदर टिंचर्स को लेना है आपको, आ, बड़ी बॉटल आप ले सकते हैं और दोनों मदर टिंचर्स को टेन टेन ड्रॉप्स आधे ग्लास पानी में डाल करके जिनको भी ये प्रॉब्लम हो रही है फ्रिजिडिटी की वो इसको ले सकते हैं। और इससे उनको चाहे उनको रिस्पांस में कमी आ रही हो, चाहे उनको अराइजल में कमी आ रही हो, दोनों के केस में this is going to be the hallmark medicine और बहुत अच्छा काम करती है। लेकिन सबसे ज़रूरी है कि अगर कोई कारण बन के आ रहा है तो वहाँ पर डाइल्यूशन लेनी है और इन जनरल आप इस दवा को यूज़ कर सकते हैं जो कि फ्रिजिडिटी लो लिबिडो के केस में बहुत एक्सीलेंट मेडिसिन का काम करती है। तो फ्रेंड्स, जो फ्रिजिडिटी होती है वो सिर्फ दवाइयों के साथ नहीं बल्कि काउंसलिंग भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो कई केसेस में जो ये फ्रिजिडिटी होती है उसके कारण बहुत ज़्यादा एडवांसेस हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ ब्रेकअप के कगार पर आ जाती है। तो अब मैं आपको अपना एक केस शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है और वो है फ्रिजिडिटी का। तो ये फ्रेंड्स, ये जो केस है एक न्यूली न्यूली मैरिड कपल का है। इसके अंदर कपल का जो कोऑर्डिनेशन है, कपल का जो आपस में रिलेशन है वो बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी फीमेल फ्रिजिड है। तो इसके इसका जो इन्वेस्टिगेशन कराया गया तो फ्रिजिडिटी में पीसीओडी निकल के आया और पेशेंट को अपने हस्बैंड के साथ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, बहुत ज़्यादा लगाव था, लेकिन चाह करके भी वो इंटीमेट नहीं हो पाती थी, अगेन क्योंकि उसके अंदर ये हार्मोन्स में कमी आ रही थी। तो फ्रिजिडिटी होने का सिर्फ यही रीज़न नहीं हो सकता, फ्रिजिडिटी के कई रीजंस भी हो सकते हैं। और उस केस में क्योंकि जो कपल न्यूली मैरिड थे वो अपना बच्चा प्लान करना चाहते थे एज अर्ली एज पॉसिबल, लेकिन क्योंकि वाइफ फ्रिजिड थी तो जैसे ही वो एक्ट करते थे उनके जो प्रेगनेंसी होती थी वो नहीं हो पाती थी, क्योंकि जो फीमेल थी वो बिल्कुल कोल्ड हो जाती थी, बिल्कुल एकदम स्ट्रेस में चली जाती थी और उसके कारण ये प्रॉब्लम हो रही थी। तो उन्होंने हमें अप्रोच किया और साथ के साथ उनका पीसीओडी के साथ साथ फ्रिजिडिटी का भी ट्रीटमेंट चला और अभी काफ़ी सक्सेसफुली उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। ऑल्दो अभी उन्होंने कंसीव नहीं किया है, लेकिन फ्रिजिडिटी काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी फ्रिजिडिटी के बारे में और उसके कारण और homeopathic treatment के बारे में। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अगर आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं।
आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.